टॉस केला जातोय. टॉस जिंकलाय भूमी इलेव्हन मांडा टीमच्या कॅप्टनने. आणि काय निर्णय असेल? डिसिजन लवकर द्यायचा आहे मांडा टीम. कॅप्टन थोडे कन्फ्यूज दिसत आहेत. बॅटिंग करण्याचा अखेर त्यांनी निर्णय घेतलाय, कारण त्यांनी देखील पाहिलंय की येथे प्रथम बॅटिंग करणारे संघ आता जिंकता येतं. जे क्लायमेट आहे, मागच्या दोन मॅचेसमध्ये चेस करणाऱ्या संघांची जी दुर्दशा झालेली आहे ते त्यांनी पाहिले आणि त्यामुळेच आता प्रथम बॅटिंग करण्याचा निर्णय येथे भूमी इलेव्हन मांडा टीमनं घेतलाय. तर लगेच सामन्याला सुरुवात करायची आहे. उद्याचे सामने क्रिकेट रसिकांपर्यंत आम्ही पोहोचवतोय. पहिला सामना असेल संजय स्पोर्ट्स सावध विरुद्ध टीम राया. दुसरा सामना असेल जय बजरंग भावाळे बी विरुद्ध वाडेघर. वाडेघर संघ मला वाटतं खेळणार नाहीये, त्यांच्या जागेवर दुसरा संघ असेल. उद्या वडूनवघर संघाला देखील आपण ॲक्शनमध्ये पाहणार आहोत. तसेच एक मोठी मॅच दापोडे विरुद्ध जोवेली हा सामना देखील पाहायला विसरू नका. चांगले चांगल्या टीम्स उद्या देखील खेळणार आहेत. उद्याचा दिवस हा दुसरा दिवस असेल विष्णू डेव्हलपर्स चषक दोन हजार बावीसचा आणि ठीक सकाळी नऊ वाजता उद्या सुरुवात केली जाणार आहे. सावध आणि राया दोन्ही संघांनी या गोष्टीची नोंद घ्यायची आहे आणि सकाळी लवकर येथे रिपोर्ट करायचा आहे, जेणेकरून आपण अगदी योग्य वेळेवर सामने सुरू करू. तर या ठिकाणी पुढील सामन्याला आपण सुरुवात करतोय. टॉस जसा की आपण पाहिलंय, टॉस जिंकलाय भूमी इलेव्हन मांडा टीमच्या कॅप्टनने. प्रथम बॅटिंग करण्याचा त्यांनी निर्णय घेतलाय आणि मैदानामध्ये आपल्याला पाहायला मिळत आहेत यावेळेस अटाळी संघाचे सर्व खेळाडू. पंच देखील मैदानामध्ये प्रविष्ट होत आहेत आणि सलामीवीर मांडा टीमकडून मैदानामध्ये प्रवेश करताना दिसत आहेत. क्लायमेट जर बघायला गेलो तर फार ढगाळ वातावरण आहे, सूर्यप्रकाश फारच कमी आहे या मैदानावर. सूर्यप्रकाश आहे असं म्हणता देखील येणार नाही आहे. तो खेल को स्पीड अप करना है शुरुआत से ही. दोनों टीमों के खिलाड़ियों से रिक्वेस्ट है. विष्णु डेवलपर्स कप 2022 में आप सभी का एक बार फिर से हार्दिक स्वागत. देखिए 12 मिनट का वक्त है चार तीन ओवर्स के लिए, बहुत ज़्यादा वक्त आपको लेना नहीं है. तीन तीन ओवर्स का ये मैच.
होऊन जाईल फास्ट केल्यावर.
चलिए खेल की शुरुआत करनी है प्लीज। सलामी बल्लेबाज केतन और अशोक। अशोक डिंडा पहले मैच के मैन ऑफ द मैच थे। केतन ने भी कुछ अच्छे शॉट्स खेले थे। 24 रनों की अच्छी पारी खेली थी केतन ने पहले मुकाबले में, लेकिन रवि पिछले मैच के हीरो कहे जा सकते हैं, जिस तरह से बॉलिंग उन्होंने की थी। पाँच रन देकर दो सफलताएं उनको मिली थी। पहली गेंद पर उल्टा स्ट्रोक, गैप ढूंढा है, फील्डर पीछा कर रहे हैं डीप बैकवर्ड पॉइंट क्षेत्र में पहुंचे खिलाड़ी वहां पर। अच्छा एफर्ट, लेकिन काफी समय था बल्लेबाजों के पास दो रन लेने के लिए। दो रनों से खाता खुलता हुआ केतन का खाता खुलता हुआ टीम भूमि इलेवन मांडा का। मांडा और अटाली के बीच में ये बड़ा मुकाबला है। अगली गेंद left arm round the wicket, इस बार खड़े खड़े खेला है, मिस टाइम स्ट्रोक, लेकिन इनफील्ड के ऊपर से, बिल्कुल बॉलर के सिर के ऊपर से खेला था। सुरक्षित इलाका जो माना जाता है वहां पर नो मैंस लैंड में जाकर गेंद गिरी थी। टाइमिंग उतनी अच्छी नहीं थी, लेकिन बल्लेबाज को पता था कि इनफील्ड को वो क्लियर कर रहे हैं, उसका फायदा मिला। दो रन इस गेंद पर भी मिले हैं। रन संख्या चार बिना किसी नुकसान के। स्ट्रोक्स को टाइम करना इस समय थोड़ा मुश्किल हो रहा है। पिछले दो तीन मुकाबले में हमने देखा है, लेकिन उसके बावजूद भी अटाली के बल्लेबाजों ने जो बैटिंग की थी वो काबिल तारीफ। इस बार बेहतरीन स्ट्रोक, एक दिलकश इनसाइड आउट स्ट्रोक, गेंद जा रही है कवर बाउंड्री के बाहर, चार रन। बल्ले से ये चौका निकला है, बिल्कुल हाफ वाली में गेंद को लिया, थोड़ा सा अपने आप को रूम दिया था और ऑफ साइड में इनफील्ड के ऊपर से दर्शनीय चौका। अच्छी गेंद इस बार टर्न करना चाहते थे ऑन साइड में, लेकिन बल्ले पर ले नहीं पाए। अच्छी वापसी गेंदबाज की। स्कोर आठ रनों पर रुका हुआ है, चार गेंदों का खेल समाप्त हो चुका है। हमारे बीच सिद्धांत भोईर इनका शुभ आगमन हुआ है, उनसे रिक्वेस्ट है आपको मंच पर आना है। आपका हार्दिक स्वागत है विष्णु डेवलपर्स कप 2022 में।
क्या किनारा लगा है? जी हाँ बिल्कुल लगा है। अंपायर की उंगली ऊपर और बैट्समैन आउट। ये समझदारी का क्रिकेट बिल्कुल भी नहीं मेरे ख्याल से। केतन भी अच्छा शॉट वो जमाते पीछे तो एक ही रन मिलने वाला था। ऑफ स्टंप के काफी बाहर निकल गए थे। यदि ज़्यादा से ज़्यादा रन्स बनाने हैं तो थोड़ा इन फ्रंट ऑफ स्क्वायर खेलना होगा यहाँ पर, जहाँ पर आपको चौके मिल सकते हैं, लेकिन बहुत ऑफ स्टंप चले गए और देखिए इनसाइड एज, बढ़िया कैच विकेट कीपर द्वारा और उसके बाद सेलिब्रेशन देखने लायक है अटाली के खिलाड़ियों का। पहली सफलता मिली है गेंदबाज रवि को, पहली सफलता मिली है जय बोरशादेव अटाली को। आठ रन बनाकर केतन पेविलियन में लौटे हैं। नए बैट्समैन रवि आए हैं। कहा जाता है कि लोहा लोहे को काटता है और अब रवि का तोड़ ढूंढने के लिए रवि को ही मैदान में भेजा गया है। स्लिप में एक खिलाड़ी मौजूद है। पावर प्ले चल रहा है। पावर प्ले की अंतिम गेंद। इस बार फ्लाइट दिया, उसका स्वीकार किया और बहुत ही शानदार झन्नाटेदार शॉट, छह रन। रवि के बल्ले से स्लॉग स्वीप, फ्लाइटेड गेंद थी और बिल्कुल बल्लेबाज के पाले में गेंद थी। हालांकि थोड़ा सा टर्न था, अगेंस्ट द स्पिन खेलना था, लेकिन शानदार टाइमिंग और ताकत का भी भरपूर उपयोग किया गया था रवि द्वारा इस स्ट्रोक में। स्क्वायर लेग क्षेत्र में यह छक्का निकलता हुआ रवि के बैट से। ओवर भी समाप्त हुआ पहला। पहले ओवर के बाद स्कोर है चौदह रन एक विकेट के नुकसान पर। भूमि इलेवन मांडा टीम के खिलाड़ी भी यहाँ की परिस्थितियों से वाकिफ है, उनको भी पता है कि यहाँ पर क्या स्कोर उनके लिए अच्छा स्कोर हो सकता है और कहीं ना कहीं थर्टी प्लस टोटल स्कोर बोर्ड पर टांगने की कोशिश उनके बल्लेबाजों की है। केतन ने शुरुआत अच्छी की थी, पहली तीन गेंदों पर आठ रन बनाए थे, लेकिन उसके बाद एक डॉट बॉल खेली और फिर कॉट बिहाइंड आउट हुए और रवि ने आते ही सिक्सर से खाता खोला है। अशोक डिंडा को एक भी गेंद खेलने का मौका नहीं मिला पावर प्ले में। दूसरा ओवर लेकर गेंदबाज जयेश, गेंद हवा में है, कैच का मौका, जी नहीं, फील्डर के ऊपर से मिलेंगे छह रन। पांच विकेटें ली थी एक ही ओवर में जयेश ने, लेकिन इस मैच में जबरदस्त उनका स्वागत किया है अशोक डिंडा ने सिक्सर के साथ। इस बार दूर से ड्राइव किया, गेंद हवा में है, कैच का मौका, पॉइंट पर गलती। इस तरह की गलतियां बहुत भारी पड़ सकती है। अशोक डिंडा बहुत ही खतरनाक बल्लेबाज है, बाल बाल बच गए।
रितेश है वहां पर जिनके हाथों से कैच ड्रॉप हुआ है। सिंगल मिला है, रन संख्या 21। अगली गेंद right arm over the wicket. इस बार हवा में उछालना चाहते थे रवि, लेकिन बल्ले के बीचों बीच नहीं ले पाए। लॉन्ग ऑन पर बढ़िया फील्डिंग, एक ही रन लेने का मौका। स्कोर आगे बढ़ता हुआ 22 रन एक विकेट के नुकसान पर। धुआंधार बैटिंग करने की कोशिश में लगे हुए हैं बल्लेबाज भूमि इलेवन मांडा टीम की ओर से और एक कड़ी चुनौती पेश कर रहे इस समय अटाली टीम को। इस बार देखा पर कहा जाने दिया, दिशाहीन गेंद है, वाइट का इशारा अंपायर द्वारा। ऑफ स्टंप के काफी बाहर बल्लेबाज से दूर रखने का प्रयास, सफलता मिलते मिलते रह गई है इस ओवर में गेंदबाज जयेश को। अशोक के पास सारे स्ट्रोक्स है, मैदान के चारों तरफ खेल सकते हैं। बढ़िया गेंद इस बार फुल लेंथ, बिल्कुल यॉर्कर लेंथ गेंद थी स्टंप्स की तरफ। किसी तरह से उस गेंद को खेला है और सिंगल लेते हुए बल्लेबाज। देखिए इस टूर्नामेंट के जो नियम है उसके अनुसार एलबीडब्ल्यू के रूप में बैट्समैन को आउट नहीं दिया जा सकता है। हर टूर्नामेंट के अलग अलग नियम होते हैं, यहाँ पर ये रूल रखा गया है। एक और फुल लेंथ गेंद, इस बार गेंद को निकाला था लॉन्ग लेग की तरफ, लेकिन वहां पर डिक्लेयर जोन है, केवल एक रन मिलेगा। अच्छा ओवर, कमबैक्स अच्छा है जयेश का। पहली गेंद पर छक्का लगने के बाद स्कोर 25 रन एक विकेट के नुकसान पर। पारी का दूसरा ओवर चल रहा है। जयेश के ओवर में अभी भी एक गेंद शेष है, यानी कि कुल मिलाकर सात गेंदें पारी में शेष है और सात गेंदों में पंद्रह रन भी आते हैं तो चालीस रन हो सकते हैं। उसकी ही कोशिश होगी बल्लेबाजों द्वारा। इस बार उछाल दिया है गगनभेदी स्ट्रोक, लेकिन मैदान के अंदर है। ओहो, मिस जजमेंट, दो दो खिलाड़ी थे वहां पर, कैच ड्रॉप और गेंद बाउंड्री के बाहर। मौका भी दिया और चौका भी दिया, चार रन। सिक्सर के साथ ओवर का यहाँ पर ओवर की शुरुआत हुई थी और चौके के साथ ओवर का खात्मा हुआ है। बहुत दूर से ये स्ट्रोक खेला गया था, ऑफ स्टंप के काफी बाहर की गेंद जिसको उठाकर खेला था लॉन्ग ऑन मिड विकेट के दरमियान। ठीक तरह से जज ही नहीं कर पाए थे फील्डर, काफी आगे निकले थे और पीछे जो खिलाड़ी बैकअप करने के लिए आ रहे थे उनके पास बहुत कम अवसर था गेंद को रोकने का। कोशिश अच्छी हुई लेकिन नहीं रोक पाए। तो दो ओवर का खेल यहाँ पर पूरा होता हुआ, रन संख्या उनतीस एक विकेट के नुकसान पर। टॉस जीतकर पहले बल्लेबाजी कर रही है भूमि इलेवन मांडा टीम। फील्ड तुरंत सजाना है प्लीज अटाली टीम के कैप्टन, क्योंकि बाद में आपको ही बल्लेबाजी करनी है। देखिए समय का ख्याल रखना है, सभी खिलाड़ियों से ये रिक्वेस्ट है ऑर्गेनाइजिंग कमेटी की ओर से। बढ़िया बैटिंग रही अभी तक भूमि इलेवन मांडा की। पहले ओवर में चौदह रन आए थे, दूसरे ओवर में पंद्रह रन और अब आखिरी ओवर की जिम्मेदारी संभालने के लिए गेंदबाज तैयार होते हुए प्रेम। रवि के पास स्ट्राइक, तगड़े बल्लेबाज है रवि।
और तगड़े शॉट्स भी लगाते हैं। इस बार ज़्यादा एलिवेशन प्राप्त नहीं कर पाए। डीप मिड विकेट पर फील्डर को ढूंढा, सिर्फ एक रन। जब भी शॉट खेलते हैं रवि, बहुत ताकतवर शॉट्स खेलते हैं, पूरे दिल से और पूरे ताकत से शॉट्स खेलना पसंद करते हैं। अशोक डिंडा कहीं ना कहीं अपनी टाइमिंग पर ज़्यादा रिलाई करते हैं। गेंद हवा में है, लेकिन फील्डर बहुत दूर, गैप ढूंढने में कामयाब। लॉन्ग ऑफ और एक्स्ट्रा कवर के दरमियान गेंद को खेला और बहुत आसानी के साथ दो रन। फील्ड प्लेसमेंट को देखते हुए ज़्यादातर स्ट्रोक्स खेलते हैं अशोक। अच्छी बैटिंग करते हुए स्कोर बत्तीस रन एक विकेट के नुकसान पर। चार गेंदें अभी भी पारी में शेष। ऑन साइड में तीन खिलाड़ी बाउंड्री पर, ऑफ साइड में दो। बाउंड्री पर है, बिल्कुल तीर की तरह सीधा स्ट्रोक खेला है, डाउन द ग्राउंड, क्या शॉट है, छह रन। था वहां पर प्रेम का, लेकिन यॉर्कर ठिकाने पर गिरी नहीं और उसको सही ठिकाने लगाते हुए बैट्समैन अशोक डिंडा देखते ही देखते 20 पर पहुंच चुके हैं। सिर्फ छह गेंदों का सामना किया है अशोक ने। टीम का स्कोर अड़तीस। और इस बार स्विवल करते हुए पुल करना चाहते थे, बहुत जोर से ये स्ट्रोक एग्जीक्यूट करना चाहते थे, लेकिन चूक गए। गेंद थोड़ी नीची रहती हुई, डॉट बॉल यहाँ पर महत्वपूर्ण डॉट गेंद। अभी भी दो गेंदें बची है इस पारी में। क्या 40 के अंदर रोक सकते हैं गेंदबाज प्रेम? नौ रन अभी तक उनसे, उनके ओवर से आए हैं। अगली गेंद, ओवर पिच गेंद हवा में, बहुत बढ़िया स्टॉप। तारीफ करनी होगी वहां पर जयेश की। एक्स्ट्रा कवर की दिशा में निश्चित रूप से कुछ रन्स बचाए। कुछ दर्शक सोच रहे होंगे कि ये कैच है, बिल्कुल कैच था, लेकिन बहुत मुश्किल हाफ चांस था, ये बहुत ही मुश्किल था। जबरदस्त फील्डिंग मैं समझता हूँ जयेश द्वारा। आखिरी गेंद, सामना करेंगे रवि। ओ ये गेंद शॉर्ट पिच, अंपायर का इशारा वाइड, दोबारा करना होगा। बाउंसर का इस्तेमाल, वन फॉर the over का इशारा भी करते हुए अंपायर। बाउंसर जरूर की उन्होंने, लेकिन बहुत ज़्यादा पटका था, हाइट ज़्यादा थी गेंद में, जिस वजह से अंपायर ने वाइड घोषित किया। और अब स्कोर 40 रनों पर पहुंच चुका है भूमि इलेवन मांडा का। बढ़िया स्थिति में है मांडा टीम। इस बार बहुत दूर से खेल बैठे, बाहरी किनारा और अच्छा कैच विकेट कीपर द्वारा। अंतिम गेंद पर विकेट का पतन, पारी समाप्त होती हुई भूमि इलेवन मांडा की। बढ़िया प्रदर्शन बल्लेबाजी में रहा है मांडा टीम का। कुल मिलाकर 40 रन उन्होंने बनाए हैं और 41 रनों की एक बड़ी चुनौती तीन ओवर्स में इस मैच को जीतने के लिए जय बोरशादेव क्रिकेट टीम अटाली के सामने।
बॉलिंग एनालिसिस, रवि ने शुरुआत की थी, चौदह रन देकर एक विकेट। जयेश महंगे साबित हुए, पंद्रह रन देकर कोई विकेट नहीं। प्रेम का ओवर अच्छा मैं समझता हूँ, ग्यारह रन देकर एक विकेट, सबसे किफ़ायती गेंदबाजी उनकी रही और दो अतिरिक्त रन इस पारी में देखने को मिले। जहां तक बल्लेबाजी का सवाल है, शानदार बल्लेबाजी रही। केतन और अशोक आए थे ओपन करने। केतन ने आठ रन बनाए पांच गेंदों में। अशोक की पारी लाजवाब, आठ गेंदों में नाबाद इक्कीस रन। रवि ने एक सिक्सर की मदद से नौ रन बनाए। तो इकतालीस रनों का टारगेट है तीन ओवर्स में यह मैच जीतने के लिए जय बोरशादेव अटाली के सामने। चलिए स्पीड अप करना है। अटाली टीम अपने ओपनर्स को मैदान में भेज देना है। इस समय तो काफ़ी खुश खेमा नजर आ रहा है भूमि इलेवन मांडा का, लेकिन आधा ही मैच समाप्त हुआ है, आधा अभी बाकी है और मैच आधे अधूरे नहीं जीते जाते हैं, मैच पूरा जीता जाता है। और इसीलिए सेकंड हाफ में भी अच्छा प्रदर्शन मांडा टीम को करना होगा, गेंदबाजी अच्छी करनी होगी ज़रूर। बल्लेबाजों ने अपना काम बखूबी से निभाया है, एक ऐसा स्कोर बनाया है जो डिफेंडेबल हो सकता है, लेकिन विपक्षी टीम में भी तो अच्छे बल्लेबाज है, वो भी तो कोशिश करेंगे। और पिछले मैच में सलामी बल्लेबाजों ने धुआंधार बैटिंग की थी, खासतौर पर विनायक को हमने देखा बहुत ही उम्दा बल्लेबाजी उनकी रही थी। सत्ताईस रनों की पारी उन्होंने खेली थी। अजय ने भी चौदह रन बनाए थे अपनी टीम के लिए। तो अटाली टीम के पास टॉप ऑर्डर में खासतौर पर अच्छे बल्लेबाज है जो ये इकतालीस रन चेस करने का मादा रखते हैं। खेल की शुरुआत करनी है प्लीज़,
काय ग? येणार आहे. आलो. आलो थांब इथंच आहे ग्राउंडवर.
खेल की शुरुआत करनी है प्लीज़। अठरा चेंडू आणि एक्केचाळीस धावा हे समीकरण या मॅचमध्ये। जय बोरशादेव क्रिकेट संघ अटालीच्या समोर।
हम्म.
सलामीची जोडी अजय भोईर आणि विनायक पाटील। पहिलं षटक घेऊन गोलंदाज अशोक डिंडा। Here we go, first ball. Ball हवेत आहे, डीप मध्ये खेळाडू देखील तैनात। लॉंग ऑफला जाळं विणण्यात आलं होतं आणि त्या जाळ्यात मोठा मासा अडकलाय। Ajay Bhoir is gone.
पहिल्याच बॉलवर पॉवर प्ले सुरू आहे. दोनच खेळाडू सर्कलच्या बाहेर ज्यामध्ये एक ऑन साईडला आणि एक ऑफ साईडला अगदी समोर लॉंग ऑफला तैनात करण्यात आला होता. आणि तिकडेच फटका खेळण्यासाठी प्रवृत्त देखील करण्यात आलं फलंदाजाला. लॉंग ऑफला एक चांगला झेल. मागच्या मॅचमध्ये विनायकनं स्ट्राईक घेतली होती पहिल्या बॉलवर. या मॅचमध्ये मात्र तो नॉन स्ट्रायकर्स एंडला आपल्याला पाहायला मिळतोय. अजयनं स्ट्राईक घेतली आणि पहिल्याच बॉलवर अजय जलचितच्या रूपात बाद झालाय. नवीन बॅट्समन मैदानामध्ये रोहित आलाय. हा देखील एक घातक फलंदाज आहे. फटका चांगला आहे मात्र जास्त धावा मिळणार नाहीत. एकच धाव. खोदा पहाड और निकला चुहा. अशी काही परिस्थिती त्या ठिकाणी. अकाउंट मात्र ओपन झालंय. जय बोरशादेव क्रिकेट संघ अटाळीचं एक्केचाळीस धावांचं टार्गेट आहे. टार्गेट जरूर मोठं आहे. मॅच देखील फार मोठी आहे. स्पर्धा देखील तेवढीच मोठी आपल्याला पाहायला मिळते. विष्णू डेव्हलपर्स चषक दोन हजार बावीस अटाळी कोळीवाडा. अटाळी कोळीवाडा क्रीडांगणामध्ये टेनिस बॉल क्रिकेटचा हा थरार तुम्हाला पाहायला मिळत आहे. पुढचा बॉल अँगल चेंज करत असताना गोलंदाज. राऊंड the wicket यावेळेस आडव्या बॅटचा प्रहार. इनफिल्डला तर क्लिअर केलंय मात्र डीपमध्ये प्रोटेक्शन आहे. जे क्षेत्ररक्षण सजवलंय त्यानुसारच गोलंदाजी केली जाते. कौतुक करावं लागेल अशोकचं. या खेळाडूने देखील फार मोठी भरारी घेतली आहे या टेनिस क्रिकेटच्या खेळामध्ये. मागच्या दोन ते तीन सत्रांमध्ये खूप उल्लेखनीय कामगिरी अशोक डिंडाची राहिली आहे भूमी इलेव्हन मांडा टीमसाठी. टी डी पी एलमध्ये देखील ऑप्शनमध्ये त्याला बोली लागली होती. यावेळेस एक मोठा प्रहार. बॉल निघून जाईल डीप मिड विकेट सीमारेषा पार. दणदणीत षटकार. या फलंदाजाकडे भरपूर ताकद आहे आणि त्या ताकदीचा वापर करत असताना रोहित रोहितच्या बॅटमधून हा बिगिट षटकार धावसंख्या आठ. यावेळेस जिकडे खेळायचं होतं तिकडे खेळता आलं नाही. टायमिंग तेवढं चांगलं नाही आहे फिल्डिंग चांगली पाहायला मिळते मात्र एक धाव अतिशय वेगानं कंप्लीट करत असताना फलंदाज धावसंख्या नऊ ह्या आकड्यावर जाऊन पोहोचले. पाच चेंडू टाकून झालेत पहिल्या षटकातील. अजूनही बत्तीस धावांची आवश्यकता आहे. तेरा चेंडूंचा खेळ बाकी. विनायक आणि रोहितवर फार मोठी जबाबदारी आहे. विनायक इन्फॉर्म फलंदाज देखील आहे. षटकातील शेवटचा बॉल.
अप्रतिम अप्रतिम गोलंदाजी. एष्ट्यांच्या वरून बॉल निघून गेलाय. शफल करत असताना खेळताना खेळण्याचा प्रयत्न होता. मात्र पहा रिप्लेमध्ये हा बॉल अगदी मिडल स्टिकच्या वरून बॉल निघून गेलाय. एक चांगला निर्णय देखील पंचांचा. डॉट बॉल आलाय. षटक समाप्त झालंय पहिलं. धावसंख्या एक बाद नऊ. आणि आता मॅचमध्ये बारा बॉल्समध्ये बत्तीस धावांची आवश्यकता अटाळी संघाला. बारा बॉल्समध्ये बत्तीस धावा. आस्किंग रेट सोळा धावा प्रति षटक. विनायक पाटीलनं कित्येक मॅच विनिंग इनिंग्स खेळलेले आहेत. रोहितमध्ये देखील ती क्षमता आहे. विशेषतः या परिस्थितीमध्ये जिथे षटकार ठोकणं थोडंसं कठीण वाटतं त्या परिस्थितीमध्ये रोहित निश्चित रूपानं षटकार ठोकताना दिसलाय आपल्याला. मात्र वारंवार मोठमोठे फटके देखील खेळावे लागणार आहेत कारण आस्किंग रेट सोळाचा आहे आणि आता जगन उर्फ नानाच्या हातात बॉल. बारा चेंडू बत्तीस धावा. एक अतिशय प्रेक्षणीय लढत क्रिकेट रसिकांना पाहायला मिळते. रंगतदार अवस्थेत असलेला हा सामना. नानाचा पहिला बॉल. चेंडूला आपटी दिली आहे. चेंडूचा पाठलाग करण्याचा प्रयत्न. एक चांगला शॉर्ट बॉल येते गोलंदाजाकडून. वन फॉर the ओव्हरचा इशारा. एक बाउन्सर गोलंदाज टाकू शकतो आणि हा बाउन्सर होता. हे घोषित केलंय पंचांनी. बाउन्सरने सुरुवात केली आहे गोलंदाज नानानं. अगदी वाईड ऑफ the crease जाऊन गोलंदाजी करण्याचा प्रयत्न. यावेळेस देखील थोडासा आखूड टप्प्याचा बॉल हुक केलाय. फटका तर चांगला आहे. फिल्डरपासून देखील फटका दूर आहे. मात्र एकच धाव मिळेल कारण डिक्लेअर झोनमध्ये बॉल ट्रॅव्हल करतोय. आणि आता धावसंख्या दुहेरी अंकात प्रवेश करत असताना या सिंगलच्या मदतीनं दहा या आकड्यावर जाऊन पोहोचली आहे एका गड्याच्या मोबदल्यात. सिंगल डबल्सनं मॅच जिंकता येणार नाहीये अटाळी संघाला. सिंगल डबल्सने काय होईल तर फक्त धावफलक हालता राहील. मात्र जर सामना जिंकायचा असेल तर चेंडूची चामडी लोळवावी लागणार आहे फलंदाजांना. दहा बॉल्सचा खेळ शिल्लक आहे. एकतीस धावांची आवश्यकता. चला फास्ट खेळायचं आहे. मांडा टीम. मांडा संघ जास्त वेळ आपण खर्च करू नका. विनायक ऑन स्ट्राईक. ओ बॉल खाली राहिला यावेळेस. विनायकसाठी हा फसवा बॉल होता. अक्रॉस the line खेळण्याचा प्रयत्न विनायकनं देखील जणू काय अगोदरच ठरवलं ऑन साईडला खेळायचं आहे. सरळ बॅटनं खेळण्याचा प्रयत्न झाला तर कदाचित या बॉलवर देखील धावा जोडता आल्या असत्या. मात्र प्रेशर आहे. जास्त धावा बनवायच्या आहेत मोठं टार्गेट आहे त्याचं प्रेशर फलंदाजांवर पाहायला मिळतंय. समीकरण नऊ चेंडू आणि एकतीस धावा.
यावेळेस फलंदाजापासून चेंडू दूर ठेवला गेलाय. बॅट फिरवली फलंदाजाने मात्र चेंडू आणि बॅटमध्ये कुठलाही संपर्क पाहायला सुंदर गोलंदाजी या षटकामध्ये अप्रतिम मारा पाहायला मिळतोय जगन उर्फ नानाकडून. आणि आता नऊ बॉल्स एकतीस धावा. लॉफ्टेड फटका बॉल हवेत आहे. फिल्डरला शोधून काढलाय फलंदाजानं. फलंदाज बाद. कोण झाले या षटकातील? एकच चेंडू बाकी आहे दुसऱ्या षटकामध्ये आणि सात बॉल्समध्ये एकतीस धावा बनवायच्या आहेत. ओव्हरपिच बॉल होता खरं तर मात्र straight to the fielder long ऑनला झेल देऊन तंबूत परतलाय विनायक पाटील आणि आता मात्र पूर्णपणे बॅकफुटला ढकलला गेलाय ह्या मॅचमध्ये. जय बोरशादेव क्रिकेट संघ अटाळी. नवीन बॅट्समन प्रेम आलाय. Play and miss another good delivery dot ball and that marks end of the over काय जबरदस्त षटक येथे पाहायला मिळालं नानाकडून. दोन षटकांचा खेळ संपलाय. धावसंख्या दोन बाद दहा. पहिल्या ओव्हरमध्ये नऊ धावा आल्या होत्या. या षटकामध्ये फक्त एकच धाव खर्च केली जगन उर्फ नानानं आणि एक महत्त्वाचा गडी देखील बाद केला. सामन्याचं टर्निंग पॉईंट हे षटक जरूर आपल्याला पाहायला मिळतंय. सामना खरं तर अजूनही संपलेला नाही मात्र सामना झुकलाय. भूमी इलेव्हन मांडा टीमच्या बाजूनं. सहा चेंडू शिल्लक आहेत. अटाळी टीमला अजूनही बनवायचे आहेत एकतीस धावा. भूमी इलेव्हन कुंदे संघ आजच्या शेवटच्या सामन्यासाठी क्वालिफाय झालाय. मांडा टीमचं नाव देखील तसंच आहे भूमी इलेव्हन. आणि ते देखील आता विजयाकडे मार्गक्रमण करताना दिसत आहेत या महत्त्वाच्या मॅचमध्ये. आशिष आलाय गोलंदाजी करण्यासाठी. शॉर्ट बॉल पुल केलाय. मिस टाइम स्ट्रोक सहज सोपा सुंदर झेल फलंदाज फेल. या मॅचमध्ये टॉस देखील महत्त्वाचा फॅक्टर होता असं वाटतंय. आणि टॉस जिंकून एक योग्य निर्णय मांडा टीमच्या कॅप्टनने घेतला. त्यांनी थोडा विचार केला की निर्णय नेमका काय घ्यायचा. आणि अखेर योग्य निर्णय बॅटिंग करण्याचा त्यांनी घेतला. चांगल्या धावा देखील त्यांच्या फलंदाजांनी बनवल्या. विशेषतः कौतुक करावं लागेल अशोकचं. एकवीस धावांची सुंदर खेळ त्यांनी साकारली फक्त आठ बॉल्समध्ये ज्या खेळीच्या दरम्यान दोन षटकार त्यांनी ठोकले एक चौकार आणि त्याचा झेल ड्रॉप झाला होता पॉईंटला. रितेश पाटीलकडून तो फार मागात पडलाय. अटाळी संघाला. पाच चेंडू एकतीस धावा. चेझिंग कंपल्सरी आहे.
लॉफ्ट करायचा होता मात्र चेंडूच्या लाईनमध्ये बॅट पाहायला मिळाली नाही. सुरेख गोलंदाजी. मांडा संघाचं जेवढं कौतुक करावं तेवढं कमी असेल. जयेशकडे सध्या स्ट्राईक आहे. चार बॉल्स आणि एकतीस धावा असं समीकरण. यानंतरचा सामना होईल की नाही हे आयोजकांकडून अजूनही आमच्यापर्यंत पोहोचवण्यात आलेलं नाही. बॉल आउटफील्डमध्ये ट्रॅव्हल होतोय. एकच धाव फक्त औपचारिकता शिल्लक आहे.
सर काय करायचं सर? दोन वरती करायची? वाटतो आपल्याला पण लगेच काळोख होतो असं आहे. आणि दोन वर होईल दोन वर. नाही नाही मग एक तर उद्या खेळवा ना तीन ओव्हर.
आणखी एक चांगला बॉल. पूर्णपणे या सामन्यावर वर्चस्व भूमी इलेव्हन मांडा संघाचं. अतिशय जबरदस्त कामगिरी पहिल्या मॅचपासूनच मांडा टीमची पाहायला मिळते. एक बलाढ्य संघ त्यांच्यासमोर आला. अटाळी संघ जो स्वतःच्या घरच्या मैदानावर खेळतोय. या आधीच्या सामन्यांमध्ये अटाळी संघानं फार इम्प्रेसिव्ह कामगिरी केली होती. मात्र मांडा संघाने दाखवून दिलंय की ते कुठल्याही मैदानावर आणि कुठल्याही संघाच्या विरुद्ध चांगला खेळ करू शकतात. एक चेंडू शिल्लक आहे एकोणतीस धावांची आवश्यकता धावसंख्या तीन बाद बारा.
सर उद्याच खेळवा ना तीन तीन ओव्हर. होईल उद्या मग.
आणखी एक सुंदर बॉल डॉट बॉल आणि याचबरोबर हा सामना येथे समाप्त होत असताना मॅच जिंकली आहे भूमी इलेव्हन मांडा संघानं. हार्दिक हार्दिक अभिनंदन भूमी.